नमस्कार, हुंकार इंडिया से मैं गौरी आप सभी का स्वागत करती हूं। उत्तर प्रदेश बदलती राजनीतिक घटनाक्रम ने पश्चिमी यूपी में जातीय और राजनैतिक समीकरणों को नया रूप देना शुरू कर दिया है और नेताओं ने इसे तेजी से भांपते हुए अपनी गतिविधियां तेज कर दिया है। जाटलैंड में नए सियासी समीकरण उभर कर आने लगे हैं। जी हां, आपको बताएंगे पूरी जानकारी। उससे पहले वीडियो को एक लाइक करें व चैनल को सब्सक्राइब करके बेल ऑप्शन को दबाएं ताकि हमारे चैनल द्वारा ऐसी ही तमाम खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखिए, प्रियंका गांधी देहरादून के जॉली ग्रांट एयरपोर्ट से सीधे मां शाकंभरी देवी के मंदिर पहुंची। अब करीब एक घंटे तक पूजा अर्चना करने के बाद यहां से प्रियंका सीधे खानखाह रहीमी रायपुर पहुंची थी, जहां खानखाह के प्रबंधक शाह अतीक अहमद ने उनका इस्तकबाल किया था। अब इसके बाद प्रियंका ने चिलकाना में किसान पंचायत के मंच पर पहुंचकर किसानों को अपना समर्थन दिया। यहीं से प्रियंका ने कांग्रेस के जय जवान जय किसान अभियान की शुरुआत भी की। इस तरह प्रियंका गांधी ने सहारनपुर से उत्तर प्रदेश में दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के अभियान की अघोषित शुरुआत भी कर दिया था। हालांकि आपको बता दें, ये खबर आपको पुरानी लग सकती है, लेकिन शुरुआत आपको पूरी जानकारी दे रहे हैं, इसलिए यहां से कर रहे हैं। देखिए, प्रियंका गांधी कुछ दिन पहले देहरादून के जॉली ग्रांट एयरपोर्ट से सीधे मां शाकंभरी देवी के मंदिर पहुंची थी। आप सभी को पता होगा अगर आप न्यूज़ देखते रहते हैं तो। देखिए, आपको बताएं, सहारन सहारनपुर में एक सरकारी डिग्री कॉलेज में राजनीति शास्त्र विभाग के सहायक प्रोफेसर मोहम्मद फैजान बताते हैं, प्रियंका गांधी ने सहारनपुर जिले से अपने अभियान की शुरुआत एक रणनीति के तहत की है। जी हां, सहारनपुर ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला है जहां से कांग्रेस के पास दो विधायक हैं। प्रदेश में विधानसभा और लोकसभा क्षेत्रों की शुरुआत सहारनपुर से होती है। किसानों के बीच प्रियंका ने केंद्र और प्रदेश की भाजपा सरकार की प्रणाली पर सवाल उठाकर पश्चिमी यूपी में कांग्रेस का जनाधार बढ़ाने की कोशिश की है। आइए आपको बताते हैं जाटलैंड में नए सियासी समीकरण क्या बन रहे हैं। दूसरी ओर हिंदू और मुस्लिम धर्म स्थलों पर जाकर प्रियंका सर्वधर्म समभाव की छवि पेश करने की कोशिश कर रही हैं। पश्चिमी यूपी में एक महीने तक चलने वाले कांग्रेस के जय जवान जय किसान अभियान में प्रियंका मुख्य वक्ता के तौर पर शिरकत कर रही हैं। पंद्रह फरवरी को कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव बिजनौर में किसानों को केंद्र सरकार के कृषि कानूनों की गड़बड़ियां समझा रही थी। इससे पहले पिछले वर्ष अक्टूबर के महीने में प्रियंका हाथरस में रेप पीड़ित युवती के परिवार से मिलने गई थी।
और चार फरवरी को छब्बीस जनवरी के ट्रैक्टर परेड में जान गंवाने वाले रामपुर के किसान नवजीत माफ कीजिएगा नवरीत सिंह के परिवार से भी मिलने पहुंची थी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किसान आंदोलन की तपिश और विपक्षी दलों की सक्रियता से निपटने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लगातार दो दिनों में पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दो प्रमुख जिलों मथुरा और मुरादाबाद का दौरा कर बड़े पैमाने पर विकास योजनाओं की शुरुआत की। वृंदावन मथुरा में संत कुंभ की शुरुआत करने पहुंचे योगी ने संतों को अपने हाथ से प्रसाद खिलाया और ब्रज तीर्थ विकास परिषद की बैठक में तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपए के विकास कार्य अनुमोदित करने के साथ योगी ने कुल चार सौ ग्यारह करोड़ रुपए की योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण भी किया। अगले दिन सोलह फरवरी को योगी मुरादाबाद पहुंचे। मार्च दो हज़ार सत्रह में यूपी की सत्ता संभालने के बाद मुरादाबाद मंडल से ही योगी को कठिन चुनौती मिली है। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में भाजपा मुरादाबाद मंडल की सभी छह लोकसभा सीटें हार गई थी, जबकि दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में इन सभी सीटों पर भाजपा का कब्जा था। पश्चिमी यूपी में इस इलाके की राजनीतिक अहमियत इसी बात से समझी जा सकती है कि मुख्यमंत्री बनने के बाद से योगी अब तक आठ बार मुरादाबाद का दौरा कर चुके हैं। पिछले वर्ष बारह दिसंबर को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मुरादाबाद दौरे के समय सर्किट हाउस में मुरादाबाद मंडल के सभी विधायकों, जनप्रतिनिधियों और प्रभारियों की बैठक ली थी। भाजपा नेताओं से योगी ने स्पष्ट कहा था, हमें दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव का लक्ष्य मुरादाबाद से ही भेदना होगा, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में मुरादाबाद मंडल की सभी सीटें भाजपा हार गई थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अठारह बिंदुओं, जिनमें कानून व्यवस्था, स्वच्छता कार्यक्रम, निराश्रित गोवंश, प्रधानमंत्री आवास योजना, आयुष्मान योजना, मुख्यमंत्री आवास योजना, गन्ना मूल्य भुगतान शामिल हैं, के आधार पर नियमित मुरादाबाद मंडल समेत पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सभी जिलों की समीक्षा की। मेरठ विश्वविद्यालय में इतिहास विभाग के पूर्व प्रोफेसर आर के सिंह बताते हैं, उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की शुरुआत पश्चिमी इलाके से होती है। इस इलाके में जो पार्टी शुरुआती बढ़त ले लेती है उसकी आगे की राह आसान हो जाती है। इसीलिए विपक्षी पार्टियों ने दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव की तैयारियों का आगाज पश्चिमी उत्तर प्रदेश से ही किया है। ढाई महीने से ज़्यादा से चल रहे किसान आंदोलन ने भी पूरी यूपी का, पश्चिमी यूपी का राजनीतिक माहौल गर्मा दिया है। जी हाँ।
चलिए अब बताते हैं क्या है समीकरण। किसान आंदोलन के बहाने राजनैतिक दल जाट मुस्लिम एकता के लिए प्रयास कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में जाट प्रभावी मंडलों की एक सौ छत्तीस विधानसभा सीटों में पचपन सीटें ऐसी हैं जिनमें जाट मुस्लिम आबादी चालीस प्रतिशत या इससे अधिक बैठती है। इसी कारण ये सीटें सभी पार्टियों के लिए महत्वपूर्ण हो गई हैं। दो हज़ार तेरह में मुजफ्फरनगर दंगों के बाद जाट और मुस्लिम मतदाताओं के बीच हुए विभाजन से भाजपा ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अपना परचम लहरा दिया था। दूसरी ओर जाट मतदाताओं पर प्रभाव रखने वाले राष्ट्रीय लोकदल रालोद के राष्ट्रीय अध्यक्ष अजीत सिंह हाशिए पर पहुंच गए थे। यह पहली बार है कि रालोद के पास लोकसभा और उत्तर प्रदेश विधानसभा में एक भी सीट नहीं। दो हज़ार सत्रह की विधानसभा चुनाव में जीते छपरौली से रालोद विधायक सहेंद्र सिंह रमाला भाजपा में शामिल हो चुके हैं। अब भारतीय किसान यूनियन से अपनी कटुता मिटाकर रालोद पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अपनी जड़ें दोबारा जमाने की कोशिश कर रहा है। रालोद के राष्ट्रीय महासचिव जयंत चौधरी हर जिले में किसान पंचायत के जरिए जाट मुस्लिम एकता की कोशिश कर रहे हैं। वर्ष दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कुछ सीटों पर जाट मतदाताओं ने मुस्लिम मतदाता के साथ वोट करके भाजपा को हराया था, लेकिन दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश से एक भी मुस्लिम सांसद लोकसभा नहीं पहुंचा था। जी हां, पिछले लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश से कुल छह मुस्लिम सांसद चुनाव जीते थे, जिनमें से पांच पश्चिमी यूपी से थे। अमरोहा लोकसभा सीट पर बसपा उम्मीदवार दानिश अली को मुस्लिम मतदाताओं के साथ जाट मतदाताओं का भी वोट मिला था। जी हां, आपको बता दें कि सहारनपुर लोकसभा सीट पर भी बसपा उम्मीदवार हाजी फजलुर्रहमान मुसलमानों के साथ जाट का वोट पाकर चुनाव जीते। देवबंद सहारनपुर में मुसलमानों के लिए एक स्कूल चलाने वाले फहीम उस्मानी बताते हैं, दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव से ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाट मुस्लिम एकता की नींव पड़ चुकी है। यही वजह थी कि जाट मतदाताओं के समर्थन से मुस्लिम उम्मीदवार चुनाव जीते। चूंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जाट नेतृत्व में शून्यता आ गई थी, इस वजह से जाट मतदाता दुविधा में था। अब राकेश टिकैत का नेतृत्व मिलने के बाद जाट और मुस्लिम मतदाता फिर से एक मंच पर आ गए हैं।
जाट और मुस्लिम एकता का असर दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में दिखेगा। वर्ष दो हज़ार बाईस का विधानसभा चुनाव नजदीक आते ही पश्चिमी यूपी में बहुजन समाज पार्टी के नेताओं में भगदड़ का माहौल मच गया है। बसपा से नाराज नेताओं की पहली पसंद समाजवादी पार्टी की साइकिल बनी है। जी हां, सोलह जनवरी को बसपा से निष्कासित पूर्व विधायक योगेश वर्मा अपनी पत्नी सुनीता वर्मा, जो कि मेरठ की महापौर हैं, के साथ सपा में शामिल हो गए। अलीगढ़ में बसपा के पूर्व विधायक हाजी जमीर उल्लाह मोहम्मद सगीर के अलावा बरेली से बसपा के पूर्व विधायक विजयपाल सिंह, मुजफ्फरनगर से पूर्व विधायक अनिल जाटव हाथी का साथ छोड़ करके साइकिल की सवारी शुरू कर चुके हैं। अलीगढ़ के वरिष्ठ वकील शाहिद खान बताते हैं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का बहुतायत मुस्लिम मतदाता अभी भी सपा के साथ ही खड़ा है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के पांच मुस्लिम सांसदों में से तीन सपा और पंद्रह मुस्लिम विधायकों में तेरह सपा के पास हैं। किसान आंदोलन की बढ़ती तपिश के बीच में ऐसी संभावना जताई जा रही है कि प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार गन्ने का परामर्शी मूल्य बढ़ा सकती है। जी हां, अब आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की शुरुआत पश्चिमी इलाके से होती है और इसी इलाके में जो पार्टी शुरुआती बढ़त बना लेती है उसके लिए आगे की राह बहुत ही आसान हो जाती है। जी हां, इसीलिए माहौल को देखते हुए सभी पार्टियों में इतनी गर्मा गर्मी देखने को मिल रही है। फिलहाल इस विश्लेषण में, इस वीडियो में इतना ही। आप ऐसी ही तमाम खबरों व वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे आपसे किसी अन्य ऐसी ही वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।